Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
दोस्ती की कहावत है, दोस्ती में कभी-कभी तलवार की जगह कलम ज्यादा असरदार होती है। लेकिन क्या हो जब आपके दोस्त ही आपके किसी बड़ी गलती से आगाह करें। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे बड़े रक्षा सौदे की जिसने भारत में न केवल डिफेंस के क्षेत्र में तहलका मचा दिया बल्कि एक नई बहस को भी छेड़ दिया। दरअसल हाल ही में भारत ने अमेरिका से 4 अरब डॉलर का रक्षा सौदा फाइनल कर दिया। यह सौदा है अमेरिका के अत्याधुनिक MQ-9 ड्रोन को खरीदने का। लेकिन इस पर भारत के पुराने साथी यानी रूस ने तीखा बयान दिया। रूस ने साफ शब्दों में कहा कि अमेरिका के ये ड्रोन चीन जैसे मजबूत हवाई क्षमता और मिसाइल डिफेंस वाले देशों के खिलाफ ज्यादा असरदार साबित नहीं होंगे। बता दें कि भारत ने अमेरिका के MQ-9 ड्रोन खरीदने के लिए लगभग 4 अरब डॉलर की डील को मंजूरी दे दी है। ये drone medium altitude long endurance यानी MALE और हाई एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस यानी HALE की श्रेणी में आता है और इन्हें युद्ध और निगरानी के लिए बेहद उपयोगी माना जाता है। अमेरिका ने इन ड्रोन्स का इस्तेमाल अफगानिस्तान और अन्य आतंक प्रभावित इलाकों में किया। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि क्या ये ड्रोन चीन या पाकिस्तान जैसे देशों के खिलाफ भी उतने ही कारगर साबित होंगे, क्योंकि इन देशों के पास मजबूत हवाई और डिफेंस सिस्टम है। अब बात करते हैं रूस की प्रतिक्रिया की। रूस ने इस डील पर भारत को आगाह किया। रूस का कहना है कि अमेरिका के MQ-9 ड्रोन छोटे दुश्मनों के खिलाफ तो सफल साबित हो सकते हैं, लेकिन जिनके पास मजबूत हवाई सुरक्षा और मिसाइल डिफेंस है उनके खिलाफ ये ड्रोन बेकार साबित हो सकते हैं। रूस ने इसके लिए उदाहरण भी दिया कि किस तरह यमन के हौती विद्रोहियों ने अमेरिका के MQ-9 ड्रोन को मार गिराया था। रूस ने भारत से यह सवाल किया कि क्या चीन के खिलाफ युद्ध के मैदान में ये ड्रोन वास्तव में उतने ही कारगर साबित होंगे, क्योंकि चीन के पास बेहद मजबूत हवाई सुरक्षा प्रणाली है जो अमेरिकी ड्रोन को बेअसर कर सकती है। रूस का तर्क यही नहीं खत्म होता, भारत के अपने स्वदेशी ड्रोन प्रोजेक्ट्स को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। भारत लंबे वक्त से अपने मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस और हाई एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस जैसे स्वदेशी ड्रोन प्रोजेक्ट पर काम कर रहा, लेकिन अब सवाल यह है कि अगर भारत 4 अरब डॉलर अमेरिकी ड्रोन पर खर्च करेगा तो अपने स्वदेशी प्रोजेक्ट का क्या होगा? क्या इन प्रोजेक्ट्स को अब पूरा फंड मिलेगा? क्या ये डील भारत के अपने डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को पीछे धकेल देगी? अब बात करते हैं उस दूसरी तरफ की जो इस डील को और भी ज्यादा दिलचस्प बनाती है। रूस ने हाल ही में पाकिस्तान के साथ भी रक्षा सौदे किए। ये डील्स रूस और पाकिस्तान के बीच बढ़ती नजदीकियों का संकेत है। भारत हमेशा से रूस का एक मजबूत साझेदार रहा, लेकिन अब रूस का पाकिस्तान के साथ नजदीकी बढ़ाना और भारत का अमेरिका के साथ ये सौदा करना कहीं ना कहीं दोनों देशों के रिश्तों में नई चुनौतियों को जन्म दे रहा। रूस ने भी अपने ओरियन और अन्य ड्रोन प्रोजेक्ट्स में भारत को शामिल करने का प्रस्ताव दिया था।
रूस का दावा है कि उसके ड्रोन अधिक असरदार और सस्ते हो सकते हैं, लेकिन भारत ने फाइनल फैसला अमेरिका के MQ-9 ड्रोन को खरीदने का किया। ये फैसला क्या सही है या गलत है, ये तो वक्त ही बताएगा। भारत के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये है कि वो अपने रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर कैसे बने। अगर भारत अपने स्वदेशी प्रोजेक्ट्स पर ध्यान नहीं देगा तो उसे भविष्य में ऐसे महंगे सौदों पर निर्भर रहना पड़ेगा। दूसरी तरफ अगर भारत अपने स्वदेशी ड्रोन प्रोजेक्ट को मजबूत करता है तो वो न सिर्फ अपनी सुरक्षा को अधिक सशक्त बना सकता है, बल्कि दूसरे देशों को भी अपनी तकनीक बेच सकता है। खैर, भारत के इस बड़े सौदे पर आपकी क्या राय है? क्या आपको लगता है कि ये सही फैसला है? क्या भारत को अमेरिकी ड्रोन खरीदने की बजाय अपने स्वदेशी प्रोजेक्ट पर ध्यान देना चाहिए था? और रूस की ये चेतावनी कितनी सही है? आपकी क्या राय है? हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.